C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूर्वा, भाग एक।
तेरहवां पाठ, Kapde की दुकान, पृष्ठ संख्या सत्तर से पिछहत्तर तक। अमर, माँ, दिवाली के अवसर पर मेरे लिए कौन सा कपड़ा खरीदोगी?
माँ, तुम्हें क्या चाहिए? मुझे बताना बेटे, आज शाम को हम लोग बाजार चलेंगे।
अमर, मैं भी बाज़ार चलूँगा माँ। मैं अपनी पसंद के कपड़े लूँगा।
अनीता, मैं भी चलूँगी।
पिता, हाँ बेटे, तुम दोनों तैयार हो जाना। चारों बाज़ार जाते हैं, कपड़े की दुकान पर पहुँचते हैं। दुकानदार, आइए विनोद भाई, नमस्कार। पिता, नमस्ते नमस्ते, कैसे हैं आप? दुकानदार, आप सभी की शुभकामना से ठीक हूँ। आइए, बैठिए।
माँ, बच्चों के लिए कपड़े चाहिए।
दुकानदार, अभी दिखाता हूँ बहन जी। वीरू, साहब के लिए चाय पानी ले आओ।
माँ, नहीं नहीं, चाय नहीं, सिर्फ़ पानी लाना।
पिता, बेटी के लिए सूट का कपड़ा दिखाइए और पैंट शर्ट के कपड़े भी। अमर, बेटे तू अपनी पसंद के कपड़े देखना। दुकानदार, नए पैंट पीस भी आए हैं। वीरू, अच्छे कपड़े निकाल लाओ। अमर, अनीता, तुम अपने लिए कपड़ा पसंद कर लो। दुकानदार, बेटे, यह पैंट का कपड़ा देखो, यह बहुत अच्छा है। अमर, नहीं, यह मुझे पसंद नहीं है, दूसरा कपड़ा दिखाइए।
अनीता, माँ, यह सूट बहुत अच्छा है। माँ, हाँ, यह रंग अच्छा है, लेकिन कपड़ा अच्छा नहीं है।
दुकानदार, ये लीजिए, बढ़िया कपड़े में बिल्कुल नया नया आया है।
माँ, इसका कपड़ा ठीक है। अमर, तुम्हें यह कपड़ा पसंद है?
अमर, हाँ अच्छा है माँ।
माँ, तेरी पसंद अच्छी होती है बेटे। अनीता, और मेरी पसंद माँ? माँ, तेरी पसंद भी।
पिता, दोनों कपड़े पैक कर दीजिए। दुकानदार, वीरू, ये कपड़े पैक कर दो। यह लीजिए आपका बिल। पिता, धन्यवाद। अभ्यास। एक, पढ़ो और बोलो। बाजार,
बाजार,
दुकान,
दुकान,
कपड़ा,
कपड़ा,
अच्छा,
अच्छा,
अपना,
अपना,
दूसरा,
दूसरा,
चाहिए,
चाहिए,
नमस्ते,
नमस्ते,
धन्यवाद,
धन्यवाद,
सिर्फ,
सिर्फ,
जल्दी,
जल्दी,
ठीक,
ठीक,
लाना,
लाना,
रहना,
रहना,
खरीदना,
खरीदना,
पसंद है,
पसंद है,
सूट का कपड़ा,
सूट का कपड़ा,
पैंट शर्ट के कपड़े।
पैंट शर्ट के कपड़े।
दो, पढ़ो और समझो। का, यहाँ हम तुम और आप शब्दों के प्रयोग करेंगे। तुम,
आओ,
तुम्हें,
क्या चाहिए?
तुम्हारा,
नाम क्या है?
आप,
आइए,
आपको,
क्या चाहिए?
आपका,
नाम क्या है?
खा। यहाँ तू और आप शब्दों के अलग-अलग प्रयोग बताए गए हैं।
तू,
आ, बैठ, देख, पढ़, दे, पी, कर, ले।
तू, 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 आप।
आओ, बैठो,
आप। आप।
देखो, पढ़ो, दो,
आप। आप। आप।
पियो,
आप।
करो,
आप।
लो।
आप।
आइए, बैठिए, देखिए, पढ़िए, दीजिए, पीजिए, कीजिए, लीजिए।
आप। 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 आप।
गा। आइए अब हम समान अर्थ वाले शब्दों को पहचानें। चिंता,
फिक्र,
जल्दी,
शीघ्र,
धन्यवाद,
शुक्रिया,
सिर्फ।
केवल,
आइए अब हम विपरीत अर्थ वाले शब्दों को पहचानें। नया,
पुराना,
जल्दी,
धीरे,
अच्छा,
बुरा,
खरीदना।
बेचना।
तीन। आइए वाक्य बदलें। जैसे झूठ मत बोलो। हमने इस वाक्य को बदला, आप झूठ मत बोलिए। अब हम आपको वाक्य देते हैं और इसको बदलिए। एक, कच्चे आम मत खाओ। दो, तुम अंदर मत आओ। तीन, तुम यहाँ मत बैठो। चार, कक्षा में शोर मत करो। पाँच, कूड़ा इधर उधर मत फेंको। चार, यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं। इन शब्दों का प्रयोग करके आप अधूरे वाक्यों को पूरा करें। शब्द हैं धन्यवाद, सिर्फ, नमस्ते, परसों, चिंता। और वाक्य हैं एक, रसूल ने कहा, रिक्त स्थान, विनोद भाई आइए। दो, दीपावली का त्योहार कल नहीं, रिक्त स्थान है। तीन, मोहन, रिक्त स्थान ना करो, हम तुम्हारे जन्मदिन पर ज़रूर आएँगे। चार, कोई तुम्हारी मदद करे तो कहना चाहिए रिक्त स्थान। पाँच, मुझे शरबत नहीं, रिक्त स्थान, ठंडा पानी दीजिए। पाँच, वाक्य बदलो। जैसे, यह पत्र अभी भेजो। हमने वाक्य बदला, वह पत्र कल भेजना। इसी प्रकार कुछ वाक्य दिए जा रहे हैं, आपको उन्हें बदलना है। एक, यह काम अभी करो। दो, ये फल अभी खाओ। तीन, यह पाठ अभी पढ़ो। चार, ये चीज़ें अभी लाओ। छः, वाक्य बदलो। जैसे, सलमा के पास Kitaab नहीं है। हमने वाक्य बदला, सलमा को Kitaab चाहिए। इसी प्रकार आपको वाक्य बदलने हैं। एक, अमर के पास पैंट नहीं है। दो, शोभा के पास घड़ी नहीं है। तीन, गोपालन के पास कैमरा नहीं है। चार, आशा के पास कलम नहीं है। खा, वाक्य बदलें। जैसे, पिताजी को गरम चाय चाहिए। हमने वाक्य बदला, पिताजी को गरम चाय दीजिए। इसी प्रकार आपको वाक्य बदलने हैं।
एक, सुधा को Kitaab चाहिए। दो, लड़कों को फुटबॉल चाहिए। तीन, मुझे ताज़े फल चाहिए। सात, प्रश्नों के उत्तर दो। एक, कपड़े खरीदने कौन-कौन गए? दो, दुकानदार का नाम क्या है? तीन, दुकानदार ने कैसे कपड़े दिखाए? चार, माँ को सूट का कपड़ा क्यों पसंद नहीं आया? पाँच, दिवाली पर अमर को क्या चाहिए?
योग्यता विस्तार। एक, इन वाक्य संरचनाओं का प्रयोग करते हुए चीज़ें खरीदने के लिए Baatcheet का आयोजन करें। पहले अध्यापक छात्र संवाद करें, फिर छात्र आपस में। जैसे, मुझे यह कपड़ा चाहिए, नहीं चाहिए, वह दिखाइए, दीजिए। दूसरा उदाहरण, तुम्हें या आपको क्या चाहिए, नहीं चाहिए। तीसरा उदाहरण, मुझे एक किलो आलू, एक पैकेट चाय चाहिए, दीजिए।
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.